बेलकम टू एन कुक तो आज हम पनाते हैं सूजी की बर्फी जो बच्चों बड़ों सभी को पसंद आने वाले मिठाई है इसकी सेल्फ लाइफ एक मेने तक है आप इसे सफर के लिए बना सकते हैं किसी फेस्टिबल पर बना सकते हैं या जब भी आपका मिठाई खाने का मन है तब आप इसे बना के खा सकते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो सूजी की बर्फी बनाने के लिए ले लेते हैं एक कप सूजी आदा कप देशी घी एक चौथाई कप मिल्क पावडर बन थाड़ कप चीनी तीन चम्मच बारी कटा हुआ पिष्टा करीब तीन पारा केशर के धागे एक चम्मच इलाची पावडर तो चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं तो सबसे पहले एक ट्रे लेंगे और इसे घी से गिश कर लेते हैं यह बहुत स्वाधिस्ट और बहुत कम समय में बनने वाली मिठाई है तो एक बारा आप जरूर ट्राय करें तो हमने ग्रीस कर लिया है अब हमें कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे तो कढ़ाई तो हमारी हलकी गर्म हो चुकी है अब जो हमने आदा कप घी लिया है वो इसमें डाल देते हैं घी तो हमारा मेल्ट हो चुका है अब जो हमने एक कप सूजी लिये वो इसमें डाल दे तो सूजी हमारी लाइट ब्राउन हो चुकी है इसमें कुस्पू में काफी प्यारी आ रही है अब हम इसे हटा देते हैं अब हम रख देते हैं एक पैन और इसमें डालेंगे बन थाइड कप चीनी यानि कि एक कप से थोड़ा कम बन थाइड कप इसमें पानी डालेंगे यानि कि एक कप से थोड़ा कम अब हम इसकी चासनी बना कर तयार करेंगे तो चासनी को बनने देते हैं चासनी बनने में बस पांच मिनिट का समय लगेगे बहुत जली वर्पी बनकर तयार होती है तो चासनी को हम चेक कर लेते हैं हमें बस एक तार की चासनी चाहिए इसे हमें जाना थिक नहीं करना है तो इसमें एक तार निकल रहा है बस हमें इतना ही पकाना है अब हम इसमें डाल देते हैं एबन टीश्पून इलाची पाउडर 10-12 केशर की धागे अब जो हमने सूजी को रोष्ट करके रखा है उसे मिक्स कर देंगे इसमें डाल देते हैं चौथाई कम मिल्क पाउडर इसे एक तम मावा का टेक्सर आता है बहुत टेस्टी वर्फी बनती है कुछ पिष्टे बारिक कटे हुए थोड़े से बारिक कटे हुए काजू और इसे लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप थोड़ा सा मावा डाल चकते हैं मिल्कुल सेम टेस्ट आएगा तो हमें तब तक चलाना है किनारे शे निकलने ना लगे इस तरीके से तो दा फॉड़ा सा और पका लेंगे की अ बन फॉड़ा सा चेक करेंगे बके थोड़ा सा लेकर फानी में डाल देख अब हम इसे चेक करेंगे अब यह थोड़ा सा लूज लग रहा है बस दो मिनट और पकाते है तो अब यह पैन से पूरी तरह से चारो तरफ से अलग हो रहा है जमाने के लिए विल्कुल तयार है गैस को आफ कर देते हैं और जो हमने ट्रे ग्रीस करके रखी है उसमें डाल दे इसको सेट कर देते हैं चारो तरफ एक सार फैला देते हैं तो बर्फी को हमने ट्रे में सेट कर दिया है अब जो हमने ड्राय फूट से बचा के रखें उसको स्प्रिंकल कर देते हैं तो सूजी की बर्फी बहुत जल्ली जमने लगती है तो इसमें हम कटकी निसान लगा देते हैं इसे हमें बहुत जल्ली काटना होता है क्योंकि अकर यह ज्यादा टायट हो जाती है तो काटने में थोड़ी सी दिक्कत आती है तो हमारी बहुत स्वादिष्ट सूजी की बर्फी बनकर तयार है बिल्कुल मावे जैसा इसका टेक्सर आया है तो आप इसे जरूर ट्राय करें तो आप इसे बनाईए खाईए और अपने ही चैनल को लाइक शेयर वाद सब्सक्राइब जरूर कीजिए तो मिलते हैं किसी स् ाई टत बाईए और झा原, जरूर में भावे क्छल मे elo हैैं किसी किसी स्वार सकत हो कुल की ब News चक्क शीवर केशवड़ हैं किसी सुल सब्सक्राइब हो किसी